तुलसीदास, सूरदास आदि भक्त कवियों के समकालीन कवि रसखान मूलतः मुसलमान थे। उनका मूल नाम सैयद इब्राहिम था। इनका जन्म 1548 ईस्वी में हुआ था, ऐसा माना जाता है। ये कृष्ण भक्त थे, कृष्ण भक्ति धारा के कवि थे। यहाँ इस पाठ्य पुस्तक में उनके चार सवैये हैं। सवैया एक ऐसी छंद रचना है जिसमें जिसमें चार चरण होते हैं और इन्हें एक विशेष लय से पढ़ा जाता है। इन चार सवैयों में कृष्ण के प्रति अपनी अनन्य भक्ति के को उन्होंने प्रदर्शित किया है। पहले सवैये में उन्होंने यह बताया है कि प्रकृति से प्रेरित चाहे उन्हें किसी भी योनि में जन्म लेना पड़े, किंतु भगवान श्री कृष्ण से उनका सामीप्य बना हुआ रहे। भगवान कृष्ण और उनसे जुड़ी हुई सभी चीज़ों से उनका संपर्क बना हुआ रहे। दूसरे सवैये में उन्होंने यह बताया है कि भगवान कृष्ण के सानिध्य के लिए, उनके सामीप्य के लिए, उनके नज़दीक आने के लिए वे किसी भी दूसरी वस्तु का परित्याग कर सकते हैं। तीसरे सवैये में उन्होंने यह बताया है कि वे भगवान कृष्ण के प्रेम के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। गोपियों के रूप में उन्होंने भगवान कृष्ण की लीलाओं को अपने जीवन में उतारने के लिए स्वयं को तैयार रखा है। और चौथे और अंतिम सवैये में उन्होंने यह बताया है कि भगवान की मोहिनी मूरत का ऐसा प्रभाव है जिससे वे स्वयं को रोक नहीं सकते हैं। तो हम लोग पढ़ें, सवैये को एक विशेष गति से पढ़ा जाता है। मानुष हो तो वही रस खानी बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, जो पशु हो तो कहा बस मेरो चरो नित नंद के धेनु मझारन। पाहन हो तो वही गिरी को जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारन, जो खग हो तो बसेरो करो मिली कालिंदी कूल कदम्ब के डारन। ये ब्रजभाषा में है, अतः इसमें शब्दों को थोड़ा उलट पुलट कर दिया जाता है और इसी से इसको समझने में कुछ कठिनाई सा अनुभव हो सकता है स्टूडेंट्स को, लेकिन एक एक कर अर्थ समझने पर हम इसे आसानी से समझ सकते हैं। यहाँ कवि रसखान कहते हैं कि मानुष हो तो वही रसखान। रसखान कवि कहते हैं कि मैं अगर मनुष्य हूँ तो वही जो बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन। अगर मैं ब्रज के और गोकुल के गांव के ग्वालों के बीच में मेरा जन्म हो, अर्थात मनुष्य के रूप में अगर मेरा जन्म हो तो मैं व्रज और नंद के गांव के ग्वाले के रूप में जन्म लूं। जो पशु हो तो कहा बस मेरो, चरो नित नंद की धेनु मझारन। अगर मनुष्य के रूप में मेरा जन्म नहीं होता है, मेरा जन्म पशु के रूप में होता है, तो कहा बस मेरो, हमारा निवास कहाँ हो कि चरो नित नंद के धेनु मझारन, नंद के धेनु अर्थात नंद की गायों के बीच में मुझे चरने का अवसर मिले। अर्थात वे यह चाहते हैं कि अगर उनका जन्म मनुष्य के रूप में नहीं होकर पशु के रूप में हो तो वे नंद की गायों के बीच में ही चरने वाले हों। रसखान मानते हैं कि यदि मनुष्य या और पशु के रूप में भी उनका जन्म नहीं हो, उनका जन्म पत्थर के रूप में हो, तो पाहन हो तो वही गिरी को, अगर मैं पत्थर भी हो जाऊं तो उसी पर्वत का पत्थर होऊं जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारण, जिन्होंने जिसके जिसे भगवान श्री कृष्ण ने छत्र की तरह इंद्र के कोप से बचने के लिए धारण किया था। आप यह कथा जानते हैं कि भगवान ने गोवर्धन पर्वत को धारण किया था। इसलिए रसखान यह चाहते हैं कि अगर वे पत्थर ही बने, अगले जन्म में उन्हें पत्थर भी बनना पड़े, तो वे उसी पर्वत का पत्थर होना चाहते हैं जिसे भगवान ने अपनी उंगली पर धारण किया था, अर्थात वे गोवर्धन पर्वत के पत्थर होना चाहते हैं। और अंत में कहते हैं कि जो खग हों तो बसेरो करो मिली कालिंदी कूल कदम्ब के डारन, कि अगर ये तीनों कुछ नहीं होता है, पक्षी के रूप में मेरा जन्म होता है, तो जो खग हों, अगर मैं पक्षी हूँ तो बसेरो करो, तो मेरा बसेरा कहाँ हो, तो कालिंदी कूल कदम्ब के डारन। कालिंदी अर्थात जमुना के किनारे कदम्ब की डाल पर। आप जानते हैं कि भगवान कृष्ण को कदम्ब का पेड़ बहुत पसंद था, अतः रसखान भी चाहते हैं कि अगर पक्षी हों तो वे कदम्ब, उसी कदम्ब के पेड़ पर अपना बसेरा बनाएं जिस पर भगवान क्रीड़ाएं करते थे, जिससे भगवान को प्रेम था। इस प्रकार आपने देखा कि रसखान ने इस सवैये में किसी भी रूप में जन्म लेने पर कृष्ण के साथ ही रहने की अपनी बात दोहराई है। दूसरे पद में उन्होंने यह बताया है कि या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहुपुर को तरी तजी डारो।
जब भगवान कृष्ण गाय चराने निकलते थे तो उनके हाथ में एक लकुटी होती थी, एक छोटा डंडा होता था जो पशु चराने वालों के हाथ में होता है, और एक कमली होती थी, वे कंबल एक रखते थे। तो रसखान का मानना है कि अगर उन्हें लकुटी और वह कंबल मिल जाए जो भगवान कृष्ण अपने पास रखा करते थे, तो इस पर राज तिहुपुर को तजी डारो। तिहुपुर, तीनों पुर, तीनों लोक, तीनों लोक अर्थात स्वर्गलोक, धरती लोक और पाताल लोक, तीनों लोकों का राज्य अगर मिले तो उसको मैं छोड़ दूं, बशर्ते कि भगवान के द्वारा प्रयोग में ली जा लाई जाने वाली लकुटी और कंबल मिल जाए। कितना बड़ा त्याग है कि तीनों लोकों के राज्य से ज्यादा मूल्यवान उन्हें भगवान की वह लकुटी और वह कंबल प्रतीत हो रही है। आठहु सिद्धि नवो निधि के सुख। हम जानते हैं कि सिद्धियां आठ होती हैं, अनिमा, महिमा, गरिमा आदि आपकी पुस्तक में है, आठों सिद्धियों के विषय में लिखा हुआ। और नौ निधियां जो शंख, महाशंख, पद्म, महापद्म आदि निधियां हैं, अर्थात खजाना। आठों सिद्धियों से मनुष्य को कुछ भी प्राप्त हो सकता है, निधियों से उसके पास अकूत धन हो सकता है, लेकिन वे कहते हैं कि आठों सिद्धियों को और नवों निधियों को वे नंद की गाय चराई बिसारों, वे नंद की गौओं को चराकर भूला जाने के वो तैयार हैं। बिसारों, वे भूल जाने, जाने के लिए तैयार हैं कि अगर उन्हें नंद की गायें चराने के लिए मिल जाए तो वे आठों सिद्धियों को और नवों निधियों को वे नंद की गाय चराने में त्याग दे सकते हैं, उनका उनको परवाह नहीं है। वे नंद की गाय चराना पसंद करेंगे अपेक्षाकृत कि उन्हें सभी सिद्धियां और निधियां मिले। रसखान कबई नाखिन सौ व्रज के बन बाग तड़ाग निहारों। रसखान कहते हैं कि कभी इन आँखों से यदि ब्रज के वन बाग तड़ाग, वन वन के ब्रज के अर्थात ब्रजभूमि के जंगलों को, तालाबों को या बगीचों को अगर देखने का मौका मिल जाए, अर्थात ब्रज में उनका निवास हो जाए, तो कोटिक ए कल धौत के धाम, करोड़ों सोने चांदी के महल को वे त्यागने के लिए तैयार हैं। किस पर? तो करील के कुंजन ऊपर वारों। करील एक कांटेदार जहरीला पौधा होता है। वे कहते हैं कि अगर ब्रज में उनको रहना पड़े और वहाँ के तालाब और जंगलों की शोभा उनको देखने का मौका मिले तो वे उन करील के कुंजों पर, अर्थात करील के झुरमुट पर रहना पसंद करेंगे और करोड़ों सोना चांदी के महल को वे वार देंगे, न्यौछावर कर देंगे, त्याग देंगे, अर्थात उसके प्रति उनकी आसक्ति नहीं होगी। वे करोड़ों महल को छोड़ सकते हैं। यहाँ हम लोगों ने इस सवैये में यह देखा कि वे भगवान कृष्ण और उनसे संबंधित वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए सब कुछ त्यागने को के लिए तैयार हैं। तीनों लोकों का सुख उन्हें नहीं चाहिए, उन्हें सिद्धियां नहीं चाहिए, निधियां नहीं चाहिए, करोड़ों सोना चांदी के महल नहीं चाहिए, बस उन्हें भगवान की लकुटी और कमली मिल जाए, नंद की गाय चराने के लिए मिल जाए और उस कुंज में, करील के कुंज में भी रहने का मौका मिल जाए जो ब्रजभूमि में है और जहाँ भगवान कृष्ण क्रीड़ा करते थे। भगवान का, भगवान की सामग्री के प्रति, भगवान के उपयोग में लाई जाने वाली चीज़ों के प्रति उनकी आस्था इस सवैये में अभिव्यक्त हुई है। तीसरे सवैये में वे कह रहे हैं कि मोर पखासिर ऊपर धारी हों, मोर पखासिर ऊपर राखी हों, गुंज की माल गरे पहिरौंगी, ओढ़ी पीतम्बर ले लकुटी, वन गोधन ग्वारनी संग फिरौंगी। मैं अपने सिर पर मोर पंख धारण कर लूंगी। गोपियां कह रही हैं, सखियों के माध्यम से रसखान कह रहे हैं कि गोपियां श्री कृष्ण का स्वांग करना चाहती हैं, श्री कृष्ण जैसा बनना चाहती हैं और श्री कृष्ण जैसा बनने के लिए वो सब कुछ करने के लिए तैयार हैं। क्या क्या करने के लिए तैयार हैं, इसी की चर्चा है कि मोर पखा सिर ऊपर राखी हों, मैं अपने सिर पर मोर पंख युक्त मुकुट धारण कर लूंगी, मोर पंख सिर पर लगा लूंगी। गुंज की माल गले पहरूंगी और गुंज की माला भी अपने गले में पहन लूंगी। ओढ़ी पीताम्बर, मैं पीताम्बर ओढ़ ले लूंगी और लकुटी लेकर जंगल में गोधन ग्वारनी संग फिरूंगी। गोधन के साथ और ग्वालों के साथ मैं साथ साथ घूमूंगी। ये सारे काम भगवान कृष्ण करते थे। पीताम्बर धारण करना, लकुटी लेकर जंगल में गायों के साथ ग्वालों के साथ चराने के लिए जाना, यह सब कुछ करने के लिए गोपियां तैयार हैं। अर्थात वे भगवान कृष्ण का रूप धारण करने के लिए तैयार हैं। क्योंकि भाव तो मो वो ही मेरो रस खानी, रसखान कवि कहते हैं कि भाव तो मोरी वो ही, वही मेरा भी भाव तो मुझे भी अच्छा वही लगता है, सो तेरे कहे सब स्वांग करूंगी, सो तुम्हारे कहने के अनुसार मैं सारा स्वांग करूंगी। लेकिन अंतिम पंक्ति सबसे महत्वपूर्ण है कि या मुरली मुरलीधर की अधरा न धरी अधरा न धरूंगी।
अर्थात जो मुरली भगवान कृष्ण मुरलीधर के अधरों पर धरी गई, उसे मैं अधरा न धरूंगी, अपने अधर पर नहीं धरूंगी। गोपियां सब कुछ करने के लिए तैयार हैं, लेकिन वे मुरली को अपने अधरों पर धारण करने के लिए तैयार नहीं हैं। इसका कारण यह है कि वे बांसुरी से, मुरली से सौतिया डाह रखती हैं। वह मानती हैं कि मुरली उनके अधरों पर सदा विराजमान रहती है और इसके कारण जिस अधरामृत पर गोपियों का एक छत्र अधिकार है वो उन्हें नहीं मिल पाता है और मुरली वहाँ विराजमान रहती है। इसके कारण, इसी ईर्ष्या के कारण गोपियाँ मुरली को अपने अधरों पर धारण करना नहीं चाहती हैं। अंतिम सवैये में रसखान स्वयं को भगवान की मोहिनी मूरत से किस प्रकार विवश पाते हैं, इसकी चर्चा है। काननी दय अंगुरी रही वो जब ही मुरली धुनि मंद बजई है। जब गोपियों को उनके परिवार, स्वजन और ब्रज के लोग कृष्ण से मिलने से मना करते थे, तो उसी से संबंधित यहाँ वो कह रही हैं कि मैं अपने कानों में हम लोग अपनी उंगली देकर रह लेंगे, जब ही मुरली धुन मंद बजई हैं। जब वे मंद मंद मुरली बजाएंगे तो हम लोग अपने कानों में उंगली डाल लेंगे, अर्थात उनकी मुरली की आवाज़ हम लोग नहीं सुनेंगे। मोहनी तानन सो रस खानी, अटा चढ़ी गोधन गई है तो गई है। जब वे अपनी मोहिनी तान छेड़ेंगे तो रसखान कवि कहते हैं कि अटा चढ़ी, हम लोग अपने अटारी पर चढ़ जाएंगे, ऊंचे पर, कोठे पर चढ़ जाएंगे। गोधन गई है तो गई है, चाहे हम लोगों का गोधन भाग जाए, गायें भाग जाएं, बछड़े भाग जाएं, लेकिन इसके बावजूद अगर वे मोहिनी तान छोड़ छेड़ेंगे तो हम गोधन को छोड़कर भी और कोठे पर चढ़ जाएंगे, अटारी पर चढ़ जाएंगे। लेकिन अंत में कहती हैं कि टेरी कहाँ सिगरे ब्रज लोगनी, काल ही को कितनो समुझई है। ब्रज के लोगों, लेकिन मैं, हम लोग टेर कर कह रहे हैं, अर्थात पुकार कर कह रहे हैं, चेतावनी देते हुए कह रहे हैं कि काल ही को कितनो समुझई हैं, कि कल को कोई हमें कितना भी समझाएगा तब क्या नहीं होगा कि माईरी वा मुख की मुस्कानी, संहारी न जई है न जई है न जई है। दृढ़तापूर्वक कहती है कि माईरी वा मुख की मुस्कानी, उनके मुख की मुस्कान तो संहारी न जई है न जई है न जई है। अर्थात अगर हम उनकी मोहिनी मुस्कान को देख लेंगे, अर्थात उनकी सूरत को देख लेंगे, तो हमसे संभाला नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा। अर्थात इस सवैये में वे कहती हैं, उंगली देकर मुरली की आवाज़ सुनना बंद कर सकती हैं, कोठे पर चढ़कर, अटारी पर चढ़कर वे उनकी मोहिनी तान से खुद को बचा सकती हैं, लेकिन ब्रज के लोगों को चेतावनी देते हुए कहती हैं कि कल को कोई हमें कितना भी समझाए, लेकिन अगर हम उनकी मोहिनी मुस्कान को देख लेंगे तो उससे हम संभाला नहीं जाएगा, हम उसको नहीं संभाल सकेंगे। इस प्रकार प्रस्तुत सवैयों में रसखान के कृष्ण प्रेम को अत्यंत सुंदर अभिव्यक्ति मिली है। धन्यवाद।